नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। अपना घर, ये सपना हर किसी का होता है और ख़ासकर जब आप किराए के मकान में हैं, बहुत परेशानी है, कहीं और जाने का कोई रास्ता ही नहीं है, तब तो और मुश्किल है। कई बार तो आप बहुत सारे मुश्किलों में फंसते हैं। आज हम एक ऐसा प्रयोग बताएंगे जो आपको मुसीबतों से बाहर निकालेगा। अगर आप अपना प्रॉपर्टी कोई बेचना चाहते हैं, आप खरीदना चाहते हैं, तब भी ये प्रयोग किया जा सकता है। कई बार आप बहुत मुश्किल में होते हैं, पैसे ही नहीं हैं, तब एक छोटा सा प्रयोग आपको करना है। कब करेंगे? सोमवार के दिन। किसी भी सोमवार के दिन आप ये प्रयोग करें, लगातार तीन सोमवार। अगर बीच में छूट भी जाता है तो फिर से आप तीन सोमवार पूरा कर लीजिएगा ज़रूर। क्या करेंगे? शिव जी का आसपास जहाँ भी मंदिर है पहले आप ध्यान में रख लें और एक ही मंदिर में आपको तीनों बार प्रयोग करना। अब ये नहीं कि एक एक बार प्रयोग एक सोमवार को यहाँ के मंदिर में कर लिए, दूसरा कोई और मंदिर में, तीसरा कोई और, ऐसा नहीं। एक ही मंदिर में तीन सोमवार आपको ये प्रयोग करना है। इस बात को हमेशा याद रखिए। करेंगे क्या? आपको चाहिए होगा एक लोटा जल, पांच बिलपत्र और थोड़ा सा चंदन। बहुत सिंपल है। लेकर आप पास के किसी भी शिव जी के मंदिर में चले जाइए। जैसे ही प्रवेश करेंगे मंदिर में, घंटा जरूर बजाएं, हाजिरी लगाइए, प्रभु हम आए हैं आपकी शरण में। मंदिर से वापस लौटने के समय घंटा मत बजाइएगा, जाने के समय बजाइए, वापस लौटने के समय नहीं बजाना चाहिए। जब आप वहाँ जाएं तो जो लोटा है जल वाला उसको रखिए, बिलपत्र जो है उस पे आप पांचों बिलपत्र पर चंदन से ओम या फिर राम शब्द या फिर आप बिंदी, आपको जो सुविधा हो लगाइए। पांचों बेलपत्र पर मंदिर में ही बैठकर लगाना है। बैठेंगे किधर? जलाधारी के ठीक विपरीत साइड, जिधर से जल निकलता है ना, शिवलिंग पर डालते हैं तो, तो उसके ठीक आप विपरीत साइड बैठेंगे, यानी उस साइड नहीं बैठना, विपरीत साइड बैठ जाइए। अब पांचों बिलपत्र पर टीका लगाइए चंदन से और एक एक करके नमः शिवाय करके जप करते रहिएगा अनवरत। शिवलिंग पर चढ़ा दें। फिर जो जल आपने लिया है वो अर्पित कर दें शिव जी के ऊपर। क्या बोलकर? विश्वकर्मेश्वर महादेव। तो विश्वकर्मेश्वर महादेव का नाम लेकर आपको ये जल और बिलपत्र शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। इसके बाद आप अपनी कामना आप शिव जी से कहिए। आप चाहते हैं अपना मकान हो, आप चाहते हैं आपका अपना प्रॉपर्टी हो, आप चाहते हैं धन आता रहे, आप मेहनत तो करेंगे ही लेकिन धन भी आता रहे। प्रार्थना करें और भगवान को प्रणाम करें तीन सोमवार लगातार। देखिए कैसे रिजल्ट मिलता है। धन्यवाद।